आप देख रहे हैं इस स्लाइज टुटियर आज उनों को पताने जा रहे हैं जनेरेशनल कम्प्यूटर की कितने प्रिडिया हों कम्प्यूटर की हमारी चार प्रिड़ि हैं सबसे काले 1945 जनेर प्रथम प्रिड़ी का गय है ुसके वाने चापा सो तिरसाट जिसको जुट्ची प्रिड़ी कर गई है 1964 सम 84 से सु 3rd generation कहा गया और 1970 से जो अभी तच चल रहा है इसको हम एंगे 4th generation जाने चतुरसाइड जाते हैं और जो 5th generation है यह अभी upcoming future है हमारे जितने वी अलग लेक वर्षों में यह divided किया गया है वो उसके technology की साब से divided किया गया है क्योंकि अलेगल टाइम प्रिज हमसे टेगनोलजी स्थनोन haseda अब हम सी तलश। कज़ा है, सबसे पहले जिलाते आप सबसे पहले हमारा माशिट्चम hierarchy मैं कात्पराण दिवहेर करिज हुए owners इस एक ऐसा इस ट्रवाइश होता था जिसमें की मेगनेटिक अक्साइड का उसमें क्लैडिंग किया थी जिसके थो टाटा को श्टूर के जाता था वैक्यूम टिपर में टेखनोलोजी थी जो कि उस तरह में हमारी यूज की जाती थी कंपुर्टर को चलाने के लिए इसकी जो गती थी स्टूर्ट थी थी 333 माइक्रो सेकंड का मतलब होता है 10 to the power minus 6 मतलब कि आपका 10 लाख एक सेकंड में 0.1 सेकंड इकल तो 1 सेकंड इकल तू 10 लाख सेकंड 10 लाख सेकंड वह माइक्रो सेकंड उसका वह उता था मतलब आप जो गढ़नाय करता था वो सेकेंड का 10 लाखो ऐसा वो पता था इसके लिगी स्पीड जो थी मतलब 10 to the power minus 6 यह हमारा microsecond पता था एक सेकेंड में 10 to the power minus 6 यह हमारा microsecond मेर करने के लिए मैंने पाइमारा बनाया हुआ है यह जो दिया हुआ है अगर मताते हैं चली फिर जरूप करते हैं तो हमारे सबसे पहले फ़र देखते हैं फ़र जेंरेशन में हमारा वर्स 1940 से 1956 चला इसमें जो टेक्नलोजी हुई होई हमारी वाक्यम ट्यूब टेक्नलोजी हुई वाक्यम ट्यूब के बारे में आपको अलड़ी बता हुआ जो का हो वीडियो में उसके बाद इस्टोरी डिवाइस जो ही थी वह मैगनेटिक ट्रंग जो की हमारा इस्टोरेस कारें के लिए यह बच्क के जाता था इसकी जो स्पीट थी वह 333 माइक्रो सेकेंड था, एक सेकेंड में 10 to the power minus 6, यह होता है, इसका माइक्रो सेकेंड आविजलमेंट, ऑपरेटिंग सिस्टम जो हो इसमें, बैच ऑपरेटिंग सिस्टम हो है, बैच ऑपरेटिंग सिस्टम का मतलब कोई भी चीज बैच में जाना है, उसमें पंच कार्ड उसके बात पर जो भासा योज हो यह हमारी machine language, machine language के मतलब यूज हो यह होगा कि जो भासा यूज के प्रोग्रामिमें जो यूज होती थी, वो नहरी खुती लैगवज हो के, बलकि machine की language होती थी, zero और one, उस language में इसमें communicate कियाता था, तो इसको चलाने के लिए वही चला सकता जो इस language को जानता हो या जिसने उस बनाया हुआ इस जो PD में या इस generation में जो computer बने थी वो इस computer पे जो language डेवलप कियाता था वो कि उसी system में चलता था वो किसी और system पे काम नहीं करता था दोसरी चीज यह limited storage capacity थी मतलग कि इस पे data जो store होता था वो एक limited storage पे ही होता था उस जादा data storage नहीं हो सकता था data storage या पर machine की जो coding है वो data input है बहुत slow होता था data output की speed बहुत slow थी ले इसमें computer की speed थी वो बहुत fast थी fast होने के सबसे बड़ी बज़र यह होती है कि हमारे जो communication होती है वो computer की language में हो रही है binary language में जब आप machine language से machine language बात करेंगे तो वो response होगा वो fast होगा क्योंकि उसमें कोई assembler या interpreter में नहीं है जो keys को convert करें और timely तो इसकी speed तो fast थी बट यह जो speed input और output की थी वो slow थी इसका basically UPO का हमारा center click हुआ था इसमें computer zone उससे में जो यादा use हुए थे जो हाइलाइट था वो NEA UNIWA को Mark 1 था यह इतने भी computer थे यह समें हमारे काउं के technology पीज़ते हैं back into it के अब हम बात करते हैं second PD के second PD के जो हमारे computer था वो 1956 से लेकिए 1963 तक होना था technology का इसमें change आया technology में क्या युजना लगए transistor transistor हमारा आप देहिंग दो टाइब ट्रांजिस्टर होते हैं PNP and PN मैं आपको आदर सेक्षिन में पढ़ाँगा आपको के PNP and PNP transistor के होते हैं तो यह जो transistor आगया है हमारे क्या हो गया कि computer का size automatically छुट रहा हो गया vacuum tube technology में क्या होता था कि vacuum tube कापी heat generate करता था और यह बहुत ही बड़ा कम्रे के बराबर यह computer होता था जिसके अंदर बहुत सारे लग पर 10,000 के करीब 8,000 18,000 यह हमारे vacuum tube लगे होते थे जूकि हमारे ट्रंसर प्रेडी के technology पर काम करते थे यह vacuum tube क्योंकि गरम होके और बार बार इसमें problem आते रहती थी इसकी वज़े से यह technology change करके transistor technology आया transistor technology में क्या होगा vacuum technology जो problem आती थी problem इसमें short हो गया size जो बहुत बड़ा था size चुटा हो गया यह magnetic term से magnetic core में आ गया magnetic core actually हमारा कह सकते है कि एक हमारे technology एक हमारा device था जो की magnetic पर काम करता था वो storage storage like a CPU tag होता था उसी में यह store होता था जो आज भी हमारा magnetic core पर ही लगबार थर्ड गनरेशन तक श्टार्ट हुआँ आप तो semi-radictor memory, RAM अम आगया magnetic core technology था इसकी जो split थी वो 10 microsecond हमने बता दिया है कि 1 second में 10 to the power minus 6 microsecond होते है इसमें जो operating system यूज होता था remaining time sharing operating system इसमें जो भाजा यूज थी assembly language का यूज होता था क्योंकि इसमें दीरे-दीरे हमारे उन भासाओं को यूज करने लगे जिससे की हमें कंप्रूटर पर काम करने में असानी हो इसलिए assembly language काउंसी भासा बोलते है low level language बोलते है ठीक है इसी में हमारा sky code का उदय हुआ sky code हमारे विक्से तो sky code के standard बना था जिसके through इसमें बात होते थी assembly language हमारे sky code का यूज के जाता था इसमें बिसस्ता थी तर ट्राइश्टर के यूज के रहे साइज के थी छोटी हो गए थी fast हो गए थी reliable हो गए थी commercial और नहीं में इसका basically ज्यादा यूज जोगता थी अब बात करते हैं third generation के third generation हमारा 1964 से 1971 तक हुआ इसमें हमारे टेक्नलोजी और चेंज भी इस सारी छीजे खत्म अब हमारे आगे IC का यूज जब आप IC आगे IC के आगे integrated circuit होता है यह बहुत सारे transistor को मिलाके IC बनता है IC क्या होता है कि बहुत सारे transistor को मिलाके संग्रेत रूप क्याजत है IC हमारे आप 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 IC क्या सारी साइज थी आप आप होच ही कम होगे और हमारा जिस्तर में desktop computer यूज़ होते है वो आईसे technology पही है magnetic core इसमें भी हमारा उज़ीता था इस्टोरेज में और इसमें nanosecond speed fast हो गया nanosecond technology आगी एक nanosecond होता है 10 to the power minus 9 10 to the power 9 time जो होता है वो हमारा one nanosecond equal to one second equal to 10 to the power मैं याद रखिएगा यह बहुँ जरूल होता है करनोड़वा भाग होता है ठीक है उसके बाद हम इसमें operatic system बताते हैं इसमें operatic system real time sharing operatic system यूज़ नहीं लगा AASA इसमें थी FORTRN or COBOLS FORTRN होता है formula translator बास साब COBOL होता है common object business oriented language यह हमारे business related language थी इसमें हमारे भी सस्ता किये थी कि remote processing होने लगी input output यह controlling software आगे जिसके तो ही control होते थे यह totally हमारा database का काम उसके बाल online registration और भी बहुत सारे काम हमारे third generation में computer से लिए जाने लगे इसमें IBM system 360 NCR 395 B6500 यह सब हमारे popular computer थे उसमें जो की use होते थे नाव हम बात करते हैं 4th generation के बारे में 4th generation हमारा उने शेकर तर से यह कि अब भी तर जो चल रहा है वो हमारा 4th generation ही चल दा है इसमें very large scale integration and microprocessor का use होने लगा यह semi conductor हमारी memory use होने लगी जो 9 second है वो बहुत fast हो गया 300 9 second time sharing और network operating system पी यूज होने लगा C++ Java language और बाकी इसमें language use करते हैं वो सारे हमारे 4th generation में ही आते हैं इसके बाद जब technology काफी broad हो गई है सारे technology change हो गई है तो computer का size automatically change होगा VLSI technology आ गई है इसका मतलब की computer laptop notebook उसके बाद tablet smart mobile इस सब हमारे जो technology है VLSI, Microchip इन सारे जी technology के इसे तो अचानक से इसमें ऐसा push P.O. नहीं है computer छोटा होगा ही, fast होगा ही, speed speed की बड़ेगी, multi-using होगी, use log जादा करेंगे और यह हर जगे use होने लगे तो electronic phone transfer is the very easy thing, बहुर ऐसा कुछ नहीं है production, personal इसमें सबसे पहने जो computer आया था हमारे 4th generation में IBM का आया था, PCXT, Apple का आया था, Intel 4004 अब तो हमारे सारे बहुत सारे computers हैं, बहुत सारे कंपणिया हैं, लेकिन यह स्टैटिंग कंपनी थी जो समय के ट्रैमर्स कंपनी जो launch थी Now, हम 5th generation की बात करते हैं, जो कि future को लेके है, अभी ऐसा कुछ नहीं है, intelligence पे यह काम हो रहा है, knowledge processing information system इसमें यो जो हो रही है, VLSI technologies जो हो रही है, optical disk के साथ यह काम करेगा, साथ में इसका काम करने का तरीका है, वो processing speech character है, उसके बाद यह image recognition और natural language को लेके हो रहा है कि इस पे कैसे काम करे रहा है, तुटिली अब इम आपने बताया कि, relation of computer के बारे में, तो आपको सारी चीज़े हमने एक table group में दे रखी है, जिससे कि आपको पढ़ने में और याद रखने में आशानी होगी, यह आप अपनी शुक्त हैगा हमारी याद करने वाली चीज़े है जिसके आप फोकस करिएगा, PD पे, voice पे, उसके बाद तकनीकी पे, उसके बाद magnetic device पे, भासा पे, और वियूब पे कभी-कभी operating system बूश लेता है, बट इन चीज़ों को आप ज़्यादा फोकस करिएगा क्योंकि इन में से जादा questions आते हैं हमारी computer पेडिंग में से, ओकी, तो आज का आपको section कैसा लगा हमें अपने इंप्रेशिक लिए बत आई है, thank you so much